हरे कृष्णा, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। मेरे vlog में आप सभी का स्वागत है। आज है षट्तिला एकादशी, तो देखिए मैंने अपने प्रभु की पूजा अर्चना श्रृंगार सब पूर्ण कर लिया है और मेरा उपवास भी है। एकादशी के दिन मैं अपने ठाकुर जी को अन्न का भोग नहीं लगाती हूँ, क्योंकि एकादशी में अन्न का भोग देवी देवता भी स्वीकार नहीं करते हैं। तो मैंने सोचा कि आपको मैं अपनी षट्तिला एकादशी का जो है vlog शेयर करूं और इसकी जो कथा है वो ज़रूर आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि जो भी कथा हमें भागवत प्राप्ति की ओर ले जाती है उसको सिर्फ सुनने मात्र से ही बहुत फल मिलता है। ऐसा कहते हैं कि जहाँ पे भागवत कथा चलती है वहाँ स्वयं देवी देवता आकर उसको सुनते हैं। तो षट्तिला एकादशी की जो महात्मा महात्म्य है, जो उसकी कथा है, वो कुछ इस तरह से है। भगवान Krishna बोले, हे युधिष्ठिर, माघ मास Krishna पक्ष की एकादशी का नाम षट्तिला है। इसमें तिल से स्नान, तिल से उबटन, तिल का हवन, तिलांजलि, तिल का तिलांजलि अर्थात तिल सहित ठाकुर की चरणोदिक और तिल का भोजन, तिल का दान, ये षट्तिला कहलाती है। इसका महात्म्य पुलस्त्य ऋषि ने दालभ्य को सुनाया था। तब आगे नारद जी को मैंने बताया, क्योंकि इसमें मेरी पूजा की जाती है, इस कारण नारद मेरे पास आया और मैंने आंखों देखी बात सुनाई। एक ब्राह्मणी थी, वह चांद्रायणादि व्रत किया करती थी। व्रत करते करते दुर्बल हो गई। व्रतों के प्रभाव से उसके समस्त पाप नष्ट हो गए। मैंने विचार किया, अब यह मरने वाली है, स्वर्ग अवश्य जाएगी, परंतु खाली हाथ जाएगी। जाकर इससे कुछ दान मांगूं जिससे स्वर्ग का तोशा भी कुछ बन जाए। मैं बैकुंठ लोक को त्याग मृत्यु लोक में आया। वामन सदृश छोटा रूप बनाकर ब्राह्मणी के द्वार का भिक्षुक हुआ। उसने मुझे मृत्यु पिंड दे दिया। कुछ दिन के बाद उसने शरीर त्याग किया, व्रतों के प्रभाव से स्वर्ग गई और अपने गृह में केवल मृत्यु पिंड को देखा। अन्य वस्तुओं से शून्य था। वह अपने बिगड़े हुए भवन को देख ना सकी। शीघ्र मेरी शरण में आकर पुकार करने लगी कि आप अच्छे फलदाता हो, मेरे चंद्रायण आदि व्रतों का फल निष्फल कर दिया। मैंने उसे उत्तर दिया, जो व्रत आपने किए हैं पापों को भस्म कर वह स्वर्ग में ले आए हैं और जो हाथ से दिया है वह भी आपको मिल रहा है। ब्राह्मणी बोली, यह दरिद्रता अब कैसे कटेगी? मैंने उससे कहा, जैसे नई बहू को नगर की स्त्रियां देखने आती हैं, वैसे तुमको देवांगना देखने को आएंगी। तुम द्वार बंद रखना, प्रथम उनसे षट्तिला एकादशी का महात्म्य सुन लेना। बिगड़ी को बनाने का सुगम उपाय यही है। वह ब्राह्मणी अपने भवन में गई, द्वार बंद कर दिया। देवकन्या दर्शन को आई और कहा, द्वार खोलो, मुख दिखाओ।
ब्राह्मणी बोली, पहले मुझे षट्तिला एकादशी के महात्म्य को सुनाओ। देव स्त्रियाँ बोली, बिगड़े हुए भाग्य को संवारने वाली षट्तिला एकादशी है। गौ हत्या, ब्रह्म हत्या इत्यादि महापाप करने वाले को भी मुक्त कर देती है। द्वार खोला तो मृत्यु पंड मृत्यु पिंड का आम बन गया। जब व्रत किया तब सारे ग्रह में नंदन वन की विभूतियाँ प्रकट हो गईं। इस व्रत में एक तिल दान करने से एक हज़ार वर्ष तक स्वर्ग मिलता है। तो कथा यहाँ पे पूर्ण हुई और आप कथा से समझ गए होंगे कि दान का हमारे जीवन में कितना महत्व होता है और षट्तिला एकादशी में तिल के दान को बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया है। तो इस तरह से मैंने अपनी एकादशी का व्रत जो है वो पूजन पूरा किया और अभी मैं थोड़ी सी भोग सेवा वगैरह प्रभु को दूँगी, जिसमें मैं उनको अभी मखाने का और शाम के समय में ये आलू का भोग लगाऊँगी। और इस तरीके से मैंने एकादशी के व्रत को अपना पूर्ण किया। कथा मैंने आपको इसलिए सुनाई क्योंकि इस तरह की कथा सुनने मात्र से ही बहुत फल मिलता है। तो अपना ध्यान रखिए। जय श्री Krishna, राधे राधे।